Hello guys, welcome to my YouTube channel Knowledge Entertainers. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो फेसबुक एड सीरीज़ की पहली क्लास पर है। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया था, जिसमें मैंने Facebook Ads का पूरा ओवरव्यू दिया हुआ है कि किसी भी फेसबुक आईडी से हम फेसबुक ऐड को रन नहीं कर सकते, उसके लिए हमें अपना एक Facebook Page बनाना होगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो इसी टॉपिक पर है कि कैसे हम बिल्कुल एक Professional तरीके से अपने Facebook Page को क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि हमारा पेज दिखने में भी अच्छा लगे और कैसे उसकी सारी सेटिंग को हमें करना है वो हम सीखेंगे आज की इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि कैसे हमें अपने Facebook Page को क्रिएट करना है बिल्कुल Professional तरीके से। तो फ्रेंड्स, उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में से अपने किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और वहां पर अपनी फेसबुक आईडी को ओपन कर लेना है। जैसे मैंने यहां पर अपनी आईडी को ओपन करके रखा हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ से चाहें तो यहाँ से भी अपना पेज क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा अगर मुझे अपने पेज को क्रिएट करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा पेजेस पर। तो जैसे ही मैं इस पर जाऊंगा फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस है जो खुलकर ओपन हो जाएगा। अगर आपके पास पहले आपके पेजेस है तो वो यहाँ पर शो हो जाएंगे फ्रेंड्स। और अगर आपको अब अपना न्यू पेज क्रिएट करना है और आपका कोई भी पेज नहीं है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू पेज पर। तो फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा है जो वो इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, आपको अपने Facebook Page का नेम फिल करना है, जिस भी नेम से आप अपना पेज है जो वो क्रिएट करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए हम यहाँ पर अपना नेम फिल कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने यहाँ पर अपने पेज का नाम रख लिया कपिल टेक। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमें यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करनी होगी कि कौन सी कैटेगरी है जो वो हमारे पेज की है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे मेरा पेज यहाँ पर टेक के रिगार्डिंग है तो मैंने यहाँ पर अपने टेक के रिगार्डिंग मुझे अपनी कैटेगरी चूज करनी होगी। मैंने यहाँ पर टेक टाइप किया तो यहाँ पर हमारे सामने कई कैटेगरीज ओपन हो गई हैं फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी। तो फ्रेंड्स, उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है डिस्क्रिप्शन का। तो फ्रेंड्स, इसमें आप डिटेल में बता सकते हैं कि आपने अपने पेज में क्या करना है, आपने कौन सी टेक की गाइडेंस देनी है या फिर कौन कौन सी स्पेशल चीज़ें हैं जो आप अपने पेज में प्रोवाइड करोगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर जो भी डिस्क्रिप्शन चाहते हैं अपने पेज के बारे में वो यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो कुछ भी हमने यहाँ पर फिल किया है वो सारा जो है वो प्रीव्यू यहाँ पर दिखा दिया गया कि हमारा पेज कैसा होगा। ये उसका टाइटल होगा और यहाँ पर हमारी जो है कैटेगरी वो है शो करेगा। और जो डिस्क्रिप्शन है फ्रेंड्स वो यहाँ पर अबाउट में शो हो जाएगा, जो भी आप यहाँ पर फिल करोगे। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर देखना है सब कुछ ठीक है तो आपको यहाँ पर क्रिएट पेज पर क्लिक कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा Facebook Page है वो क्रिएट हो चुका है। इसे सेव करने से पहले आपके सामने कुछ और ऑप्शंस आएंगे, आप यहाँ पर उन्हें भी फिल कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे ऑप्शन आ गया है इमेजेस का। आप अपनी प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इस पर क्लिक करने के बाद जैसे अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई भी अपनी प्रोफाइल पिक्चर ऐड करनी है, हमें ये वाली पिक्चर ऐड करनी है, इसे ओपन कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमने यहाँ पर प्रोफाइल पिक्चर लगाई है वो यहाँ पर इस तरह से शो होगी। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आएगा कवर फोटो का। तो फ्रेंड्स, अभी मैं यहाँ पर कोई भी कवर फोटो नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको अपने Facebook Page के क्रिएट करने के साथ ही कोई फोटो लगानी है तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमें यहाँ पर कर देना है सेव पर क्लिक। तो फ्रेंड्स, जैसे आप सेव पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो करेगा, जिस भी मोबाइल नंबर पर आप चाहते हैं कि आपका पेज है जो उसके साथ कनेक्ट हो तो आपको वो वाला मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर देना है और उस पर एक कोड जाएगा। तो हमें यहाँ पर कर देना है सेंड कोड।
तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर कोड फिल कर दिया और कोड को फिल करने के बाद आपको यहाँ पर कर देना है कंफर्म पर क्लिक। तो जैसे मैंने यहाँ पर उसको कंफर्म कर दिया फ्रेंड्स, तो यहाँ पर ये हमसे पूछ रहा है कि आप अपना व्हाट्सएप बटन वहाँ पर अपने पेज पे ऐड करना चाहते हो। जैसे कि आपने कई पेजेस पर देखा होगा वहाँ पर एक बटन बना होता है, अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो वो डायरेक्ट आपको व्हाट्सएप पर ले जाता है। तो फ्रेंड्स अभी मैं चाहता हूँ कि मुझे नहीं ऐड करना है तो मुझे यहाँ पर स्किप कर देना है और उसके बाद आपको कर देना है डन। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो हमारा पेज है वो क्रिएट हो चुका है। तो इस तरह से हमारा जो पेज है वो क्रिएट होकर हमें दिखाई देगा। तो उसके बाद फ्रेंड्स कुछ और सेटिंग्स हैं जो हमारे पेज को पूरा प्रोफेशनल बनाती हैं। आइए देखते हैं हमें उसके बाद क्या करना है। तो फ्रेंड्स अपने पेज को बनाने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स क्या होता है यूज़र नेम? तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि आप किसी को यह बताना चाहते हो कि आप इस लिंक पर जाइए तो हमारा पेज ओपन हो जाएगा, तो ये लिंक थोड़ा डिफिकल्ट सा लग रहा है। तो इसलिए हमें यहाँ पर अपने यूज़र नेम को क्रिएट करना है जिससे हमारा जो यूज़र नेम है वही अगर कोई टाइप करेगा तो हमारा जो है ऑटोमेटिकली इस पेज पर वो पहुंच सकता है। तो उसके बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पर अपना कुछ भी रख देना है। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर अपने पेज का जो है यूज़र नेम वो टाइप कर दिया। तो उसके बाद आपको कर देना है क्रिएट यूज़र नेम पर क्लिक। देखिए फ्रेंड्स जो हमारे पेज का यूज़र नेम है वो यहाँ पर सेट हो चुका है, तो हमने यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स आइए हम इसे रिफ्रेश कर कर देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स जैसे हमने इसे रिफ्रेश किया है तो यहाँ पर हमारा जो लिंक है वो चेंज हो चुका है। अब आप आसानी से किसी को भी इसे सेंड करेंगे तो ये देखने में भी अच्छा लग रहा है और वो आसानी से इसे टाइप भी कर सकते हैं। अगर आप किसी को बताएंगे तो वो डायरेक्टली आपके पेज पर आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हमने एक सेटिंग कर ली। तो इसके बाद और सेटिंग्स है जो हमारे पेज को प्रोफेशनल बनाती हैं, आइए अब उसकी तरफ देखते हैं। तो गाइज इसके बाद हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखना है और यहाँ पर लिखा होगा एडिट पेज इन्फो, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपने पेज की जो बाकी की इन्फॉर्मेशन रह गई है वो सारी यहाँ पर फिल कर लेनी है। अगर आप अपना कोई और कॉन्टैक्ट नंबर देना चाहते हैं वो यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आप अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अगर आपकी वो वेबसाइट है वो यहाँ पर फिल कर सकते हैं और आप अपनी लोकेशन भी फिल कर सकते हैं। जिस भी ब्रांड का आपने जो Facebook page बनाया होगा, प्रोडक्ट का बनाया होगा, जो उसकी लोकेशन होगी वो यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर कोई लोकेशन नहीं है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। सर्विस एरिया चूज़ कर सकते हैं, आवर्स सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी टाइम पर आपका पेज है जो वो ओपन होता है या फिर आपका प्रोडक्ट की टाइमिंग जो भी है वो यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर कोई चेंजेस आती हैं वो यहाँ पर आप अपनी चेंजेस को डाल सकते हैं। गाइज इस तरह से आप अपने पेज की सारी इन्फॉर्मेशन को भी ऐड कर सकते हैं। तो गाइज उसके बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ पर जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स एक ऑप्शन आ रहा होगा प्रमोट के साथ में ऐड अ बटन का, तो हमें यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स इसे अप्लाई करने के बाद भी हमारा पेज है जो एक प्रोफेशनल कैटेगरी के अंडर आ जाता है। तो फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर कई बटन्स हो गए, आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी बटन को यहाँ पर चूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर कई बटन है, फॉलो या व्यू गिफ्ट कार्ड या start order, book now, get quote या कॉल now. आप किसी भी बटन को जो आप चाहते हैं वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कर देता हूँ सेंड मैसेज। तो अगर किसी को कोई भी क्वेरी होगी फ्रेंड्स तो हमारे वो पेज पर हमें डायरेक्टली मैसेज करेगा, या बटन हमारा ऊपर ही शो होगा। तो गाइज इस तरह से आप अपना सारा Facebook page है जो उसे क्रिएट कर सकते हैं, इसका यूजर नेम सेट कर सकते हैं और इसकी सारी इन्फॉर्मेशन को फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स प्रोफेशनल का मतलब क्या होता है कि हर एक चीज़ को डिटेल में फिल करना, मतलब कि जो किसी भी प्रोफेशन के बारे में डिटेल से जानता हो उसी को प्रोफेशनल बोला जाता है। तो फ्रेंड्स आपने अपने पूरे पेज की अब डिटेल को सीख लिया है, इस तरह से आप अपने पेज को क्रिएट कीजिए। तो ये थी Facebook Ads की पहली क्लास, क्योंकि इसके बिना हम किसी भी ऐड को रन नहीं कर सकते।
अब हमारा जब Facebook page बन चुका है फ्रेंड्स, तो आने वाली क्लासेस में आपको पूरी डिटेल में मैं बताऊंगा कि कैसे फेसबुक ऐड को रन करना है, कौन-कौन से उसके ऑप्शन होते हैं। तो फ्रेंड्स आप आने वाली सारी वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको इसकी सारे नोटिफिकेशन पहुंचते रहें तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ताकि जैसे ही और भी ऐसी वीडियोस अपलोड हो तो वो फ्रेंड्स आपके तक पहुंचती रहें। तो मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और जल्दी मिलेंगे कुछ ऐसी नई वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।